Rajasthani स्पेशल चूरमा तो आप में से बहुत से लोगों ने खाया होगा, पर क्या आप जानते हैं राजस्थानी स्पेशल चूरमा को बनाने में कितना समय लगता है और इसे कैसे बनाया जाता है? जी हाँ, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ। एक आसान सी चूरमे की रेसिपी बताऊँगी। और वैसे राजस्थान जो वाला जो चूरमा होता है ना, इसे बहुत डिफरेंट वैरायटी से बनाते हैं। कुछ लोग इसका रोटी बनाकर चूरमा बनाते हैं, कुछ पराठे बनाकर चूरमा बनाते हैं और कुछ टिकिया टाइप मुठिया जिसे कहते हैं वो बनाकर फ्राई करके उससे चूरमा बनाते हैं। बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ है चूरमा बनाने की, लेकिन इन्हीं में से मैं एक सिंपल सा मेथड आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इस मेथड को फॉलो करके अगर आप चूरमा घर पर बनाते हैं तो आपका चूरमा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। दूसरा, आप इसे बहुत दिनों तक खा सकते हैं, लगभग वन वीक तक आप इस चूरमा को खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। सबसे पहले एक बाउल में आपको दो कप गेहूं का आटा लेना है। सो दो कप ये बारीक पिसा हुआ गेहूं का आटा लिया है। अगर आपके पास मोटा पिसा हुआ गेहूं का आटा होता है तो उससे चूरमा और भी अच्छा बनता है। और आ, एक कप आपको लेना है सूजी, यानी दो कप गेहूं का आटा लेना है और एक कप लेनी है सूजी। और दो बड़े टेबल स्पून आपको इसमें घी डाल देने हैं। घी आप गर्म करके ऐड कर सकते हैं या जैसे मैंने ठंडा ऐड किया है इस तरीके से भी ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लेना और अब एक हल्का गुनगुना सा पानी लेना और वो डालकर इसका आटा हम गूंथ कर तैयार कर लेंगे। सो आटा हमें ऐसा लगाना है, ना ही ज़्यादा वो सॉफ्ट होना चाहिए ना ही ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, मीडियम सा एक आटा लगा लेंगे। सो लगभग इसमें हाफ गिलास पानी का लगेगा और इस तरीके का आटा बनकर तैयार हो जाएगा। अब आपको क्या करना है कि जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, वैसे छोटी-छोटी लोइयाँ ले लेना और हाथ से एक टिक्कियों का इन्हें शेप दे देना। सो देख सकते हैं मैंने एक रोटी के जितनी लोई ली है और हाथ से इसे प्रेस करते हुए एक टिकिया का शेप दे दिया है। अब इसी तरीके से मैं सारे आटे की टिक्कियाँ बनाकर रख लूँगी। मैं आपको एक अलग मेथड बता रही हूँ आज चूरमा बनाने वाला। सो उसके लिए आपको इस तरीके के पतली फ्लैट टिक्कियाँ बनानी पड़ेगी। सो सभी आटे के हमने बना लिया, लगभग सात से आठ टिक्कियाँ बनी है दो कप गेहूँ के आटा और एक कप सूजी से। सो अब हम चलते हैं एक पैन में, एक ऐसा मोटे तले वाला कोई पैन लेना ना, उसमें एक कटोरी घी डाल देना और घी को अच्छे से गर्म हो जाने देना और गैस का फ्लेम रखना है आपको एकदम लो और जो टिक्कियाँ हमने बनाई थी उन सबको इसमें प्लेस कर देना। अब इन टिक्कियों को पकाते समय लो फ्लेम इसलिए रखना ज़रूरी है ताकि ये धीमी आंच पर अंदर तक पक जाएं। अगर आप हाई फ्लेम कर देते हैं इस स्टेज पर तो ये बाहर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाती है लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी, जो कि हम नहीं चाहते। इसीलिए एकदम लो फ्लेम पर इसे पलटते अलटते पकाते रहना जब तक कि एकदम प्यारा सा गोल्डन सुनहरा कलर ना आ जाए। तो देख सकते हो कि एकदम परफेक्ट गोल्डन कलर हो चुका है।
इस, और ये बाहर से क्रिस्पी भी हो जाती हैं। सो इस स्टेज पे हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन सबको टिक्कियों को निकाल लेंगे। ठीक इसी प्रोसेस से जो बची हुई आपकी टिक्कियाँ हैं उनको भी फ्राई कर लेना आप, लेकिन ध्यान रखें कि आपको इन्हें घी में फ्राई करना है, ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि जो Churma होता है वो घी में ही बनता है, ऑयल का इस्तेमाल नहीं करते हम। सो, बची हुई टिक्कियों को भी हम इसी मेथड से फ्राई करके रख लेंगे और लो गैस का फ्लेम रखेंगे एकदम लो। तो ये देखिए कि सभी टिक्कियों को मैंने फ्राई कर लिया है। अब हम इनके पीसेस कर लेंगे। और अब आप देख सकते हो कि कितनी सॉफ्ट बनी है, अंदर तक एकदम पक चुकी है। अगर आप हाई फ्लेम पे पकाते हैं ना तो ये बाहर से जल जाती है और अंदर से कच्ची रह जाती है। तो अब देखिए कि इवनली ये बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। सभी के मैंने पीसेस कर लिए हैं और अब एक मिक्सर के जार में डालकर पीस कर इसका पाउडर सा बना लेंगे। सो मैंने सभी टिक्किया को पीस लिया और ये इतना इसका पाउडर बना है, एकदम दरदरा सा हमने पीस लिया है। और अब हम इसमें मिलाते हैं मीठा। तो मीठे के लिए मैं यहाँ पर पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास जो बूरा होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बूरा नहीं होती है तो पिसी हुई मिक्स मिक्सी में चीनी को डाल के पीस लेना और उसका इस्तेमाल कर लेना। अब डाल दीजिए कोई ड्राई फ्रूट्स आपके फेवरेट, काजू, किशमिश, बादाम, इलायची पाउडर और कोकोनट पाउडर। अब जो पैन में बचा हुआ घी था वो इसमें डाल देना। सो बचा हुआ घी डाल दीजिए। अगर आपको लगता है कि घी कम है तो थोड़ा सा घी गरम करके किसी और बर्तन में वो इस स्टेज में भी इसमें मिक्स कर सकते हो। लेकिन मैंने जो बचा हुआ घी मिलाया तो लगभग उसी से ही एकदम सॉफ्ट बन चुका है। सो ये Churma एकदम रेडी है। कोकोनट पाउडर यानी मैंने डेसिकेटेड कोकोनट का इस्तेमाल किया था, उससे इस चूरमे का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। सो सारे जो मेथड्स मैंने बताए हैं उनको फॉलो करके आप ये Churma घर पर बनाइए, यकीन मानिए आपका Churma बहुत ही टेस्टी बनेगा। सो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video.